नमस्ते, आज जो हम बना रहे हैं उसके लिए मैंने ली है मटर और मलाई। समझे आप क्या बना रहे हैं हम? और ली है मैंने मेथी। अब तो आप समझ ही गए होंगे, हम बना रहे हैं रेस्टोरेंट स्टाइल मेथी मटर मलाई। ये मैंने एक पैन लिया है, इसमें मैं डाल रही हूँ टू टेबल स्पून ऑयल और इसमें मैं डालूँगी वन अनियन, जिसको मैंने फाइनली चॉप कर लिया है। ये बिग साइज़ का है, अगर स्मॉल होंगे तो आप दो ले लीजिए। अब हम इसको थोड़ा सा रोस्ट करेंगे और इसमें अब हम डालेंगे दो ग्रीन चिली। अगर आपको स्पाइस ज़्यादा चाहिए तो आप थोड़ा ज़्यादा डाल सकते हो, नहीं तो मैं इसमें दो डाल रही हूँ और इनको भी आपने अच्छे से रोस्ट कर लेना है। इसमें मैं डालूँगी छः से सात काजू और इसको भी हम इसमें अच्छे से पका लेंगे। इन सबको अच्छे से पकाना है और इसमें डालूँगी हाफ़ टी स्पून सॉल्ट, जिससे कि हमारा अनियन जल्दी से ब्राउन हो जाए। अब ये दूसरी साइड मैंने मेथी ले रखी है, इसमें मैं डालूँगी हाफ़ टी स्पून सॉल्ट और थोड़ा पानी और इसको भिगो के 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ दूँगी। अभी देखिए प्याज हमारा लाइट ब्राउन हो चुका है। इसमें मैं डालूँगी मीडियम साइज़ का एक टमाटर और इसको भी हम इसमें अच्छे से मिक्स करेंगे और जब तक ये टमाटो पूरा अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाता तब तक हम इसको पकाएँगे। मैंने ढक्कन लगा दिया है। दूसरी साइड मैंने पानी चढ़ाया है, उसमें नमक, चीनी डाली है और इसमें हम मटर को करेंगे बॉईल, जिससे कि मटर हमारी थोड़ी सॉफ्ट हो जाए। अब ये देखिए टमाटर भी हमारा अच्छे से गल चुका है और प्याज भी अच्छे से ब्राउन हो चुका है। अब मैं इसमें डालूँगी वन फोर टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ़ टी स्पून धनिया powder, one fourth teaspoon red chilli powder. Red chilli powder हम ज़्यादा नहीं डालेंगे और वन फोर्थ टी स्पून ही अमचूर पाउडर। अब मैं इसमें डालूँगी हाफ़ टी स्पून भुना हुआ जीरा। अगर आपको स्पाइस एक्स्ट्रा चाहिए तो आप इसमें ग्रीन चिली की क्वांटिटी को बढ़ा सकते हैं। और थोड़ा सा मैं इसमें सॉल्ट और डाल रही हूँ, क्योंकि पहले मैंने इसमें कम ही सॉल्ट डाला था। अब इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ऑयल छोड़ने तक हम इसको पकाएँगे। अभी हमें मसालों को अच्छे से पकाना है, इसलिए मैं इसमें डाल रही हूँ वन फोर्थ कप वाटर और इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे जब तक ये ऑयल नहीं छोड़ेगा। ये देखिए आपको आई थिंक साइडों से दिख रहा है। ये देखिए इसने ऑयल छोड़ना स्टार्ट कर दिया है। जब ये ऑयल छोड़ना स्टार्ट कर देगा तो हम गैस को बंद कर देंगे और इसको ठंडा होने देंगे। मैंने अब गैस को देखिए ऑफ कर दिया है और इसको हम ठंडा होने देंगे। मटर भी हमारी अच्छे से बॉईल हो चुकी है। मैंने इसको हाथ के हाथ ठंडे पानी से वॉश कर लिया था। अब ये मेथी है, इसका भी हम सारा पानी स्क्वीज करके निकाल लेंगे। अब मैंने एक पैन लिया है, उसमें मैं डाल रही हूँ वन टेबल स्पून घी। घी से इसका टेस्ट बहुत बढ़ जाएगा। अब मैं इसमें सबसे पहले डालूँगी मेथी और इसको हम 10 मिनट के लिए रोस्ट करेंगे, जिससे कि मेथी का कच्चापन भी निकल जाएगा और फ्लेवर भी इन्हेंस हो जाएगा। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है अब इसका।
अब मैं इसमें डाल दूँगी मटर। मटर को भी हम इसके साथ ही सौते करेंगे ताकि हमारा फ्लेवर थोड़ा अच्छा आए। घी में भूनने से मेथी और मटर का टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है। अब मैंने एक कढ़ाई ली है, इसमें मैं डाल रही हूँ वन टेबल स्पून ऑयल और इसमें मैं डालूँगी हाफ़ टी स्पून ज़ीरा। ज़ीरा हमें ब्राउन नहीं करना, हल्का सा ही रोस्ट करना है, जिससे इसका इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। अब मैं ये जो मैंने पेस्ट बनाई थी, देखिए मैंने इसको ग्राइंड कर लिया है और ये पेस्ट मैं इसमें डाल दूँगी और इसमें हम लोग थोड़ा पानी भी डालेंगे, जिससे कि जो इसमें मसाला बचा हुआ है वो भी सारा हम यूज़ कर लें, कुछ वेस्ट ना करें। ये देखिए मैंने सारा इसमें डाल दिया है और अब हम इसको वापस अच्छे से पकाएँगे। अब मैं इसमें डाल रही हूँ थ्री फोर्थ कप मिल्क और मिल्क डालते ही आपने इसको कंटिन्यूसली स्टर करना है, नहीं तो क्या है इसमें टमाटर डला हुआ है और दूध हमारा फट जाएगा। अब मैं इसमें ये मेथी और मटर डाल दूँगी जो हमने घी के साथ रोस्ट की थी और अब हम इसको अच्छे से मिक्स करके 10 से 15 मिनट के लिए पकाएँगे। अब मेरे पास ये कस्तूरी मेथी है जिसको मैं हाथों से थोड़ा सा क्रश करके इसमें डाल दूँगी, तो इससे इसकी फ्रेगनेंस बहुत अच्छी आएगी। मेरे किचन में तो अभी ही इसकी फ्रेगनेंस आ रही है, आप लोगों के किचन में तो तब आएगी जब आप बनाएँगे। कई बार जैसे मेथी का सीज़न नहीं होता तो आप कस्तूरी मेथी से भी मेथी मटर मलाई बना सकते हो। प्लीज़ मेरा वीडियो पसंद आता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ओहो, अभी तो इसमें हमने हमारी मेन चीज़ डाली नहीं, मलाई के बिना कैसी मेथी मटर मलाई। अब मैं इसमें डालूँगी थ्री टेबल स्पून मलाई। प्लीज़ आप लोग इसमें क्रीम यूज़ मत कीजिएगा, मलाई ही यूज़ कीजिएगा, इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। अब मैं इसमें डाल रही हूँ गरम मसाला और इन सबको 10 से 15 मिनट हम अच्छे से पकाएँगे जब तक कि हमारी ग्रेवी थोड़ी थिक नहीं हो जाती, और इसको अच्छे से पकने दीजिए। रेडी है हमारी बिल्कुल मेथी मटर मलाई। मैं तो जा रही हूँ इसे खाने और आप जाएँ इसे बनाने।